कि अनंदुप्धारी प्रम करुणे शागर तारफ देवाजी ने फिर्थंतर भद्वन्तों ने जगत के जीव मत्र के कल्याण के लिए धर्व शासन की स्थापना की है प्रवात्मारिया को प्रवों की वह विशेशता थी प्रवों ने विश्व के सभी जीवात्माओं के प्रति आत्मों अप्यभावत को उजागर किया था एकेंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय तक निकोद से लेकर अनुतर विवानवाशी तक जीतने भी संसारी आत्माएं है सभी जीवात्माएं अनत्त काल से 84 लाख योदी में परिप्रवर कर रहे हैं और संसार की वो परंपरा का मूल कारें दिनावी भगवन्तों ने दिखाया है और आई जीवे जईन दर्शन मांगता है आत्मा का अस्तित्व अनादी अनंता है अन्यात्माओं मीनासी है लिए सब पदार्थों को रिक वह जाता है अन्यात्रों को रिक वहार गया हर बजपतात का मीनास हो जाता है दुश्री बढ़ उनका कोई अस्तिक्व का अंसर ही नहीं रहता है तो वह बात दिमाग में नहीं जब रही है कर भी आप प्रवचन में आयत है कर भी पुझे शाली आप प्रवचन में आयत है कर भी आप प्रवचन में आये हो कर भी आप प्रवचन में आऊगे अब ही आओगे या अपने कोई आएगा तो हम ही आने वाले हैं तो कर सुबह मेंं 10 बजह जिसका अस्तित्व था वो तो विनस्ता हो गया है तो वो तो यहां आच्छते से आई है तो प्रैक्टिकल और एक बात समझना धर्म व्यवहार से कभी भी भी भीड़न नहीं हो सकते धर्मा व्यक्तित्व का आत्मा का उठान करने के लिए है आत्मा की अपनंदर की जो मलिंदाओं को मिटा कर सुद्ध स्व सब्रिक्टिकल व्हार से कभी भी अलद निशा में नहीं जा तो हमारा खुद का हुआ है कि कल वहीं आज में रहा है का आज जो है वहीं कल रहने वाला है तो सब प्रैक्तिकल को वो तो गुद्धी को क्लिष्ट करने का वो पुर्साथ है जहीं दर्शन कहता है कि हर पतात का एकांतर से शुरी जहीं दर्शन ने कभी नहीं माई और वेदांतर दर्शन कहता है कि इस जगत में सब पतातर जो है मों एकांतर से नित्या मैं मंद्यदर्शन कहता है अ कि सब पतात शुरी कें वेदांतर नित्या यानि की एक ही स्वरूप में रहे लगाड़ा तो वो भी में जड़रा को कहा रहा उसमें जा गया तो जिसमें बार बार परावर्तन होता है उस चीज़ को एकांतर से निद्य कैसे बना जाएगा कि आपके साथ करहा हूं कि आपका लेवल सायद ही है तो लेक्रम जी आए हिवाचन से आए और वो लिक्रम जी हमारे छोटे-छोटे साथ को तिबेटियन भासा शिखाने के लिए और इतने सद्दान है प्रवचन चुनने के लिए हर रोद आप सायद लेट आते हो वह सब्सक्राइब है तो उनको भी बता चले कि मन्यता यह क्या है तो दोनों में से एक भी प्रेक्टिकल उसे संभब नहीं मैसुस हो तो उसमें कोई प्रावर्तर नहीं हो पाएगा तो आज में वनुश्य की गतिवे हूं कल में देव की गति में चला जाओंगा या तो किरियंच की गति में चला जाओंगा तो मेरे में जो परिवंदन आ गया एक कांत से जो चीज नित्य होता है उसमें तो कोई परिवंदन वो ही नहीं सकता है आज जो लगड़ा है वो कल राख हो जाएगा रख्या रख्या रख तो हमारे में तो परिवत्न आता है एक दंटा पहले में मौन में था अभी देंटा बोलने लगा तो मेरे भी श्वरुप परिवत्न खmi रने जाता है उन चीजों को तो एकांता निद्य नहीं नहीं होता है कि इस जगत के सभी पदार्थ जो है इने वो निद्या निद्या है इस जगत में जिद्यवी पदार्थ और सिस्थी नहीं हैं निद्या नीद्या है। परियाई की परिवासा जब आप समझोगे ना पुर्णिशानी तब ही जहिंदर्शन का रहस्या उसका मर्मा और पूरा धर्वता में आपको बता जाएं पहले है भी शुचना है आझ की जह दुर्शन जो है वो नित्या-नित्या है निक्त्या-नित्या का मसब वापीश आपको जब जना है कि अपरियाई यान पर्याय यानि की अवस्त तो जैसे के अपको बताऊंगा आपके पास मालोक एक सौने की लगरी है एक सौने की लगरी है उस लगरी को आपने अलंकर बनाने वाले सौनी को दिया सौनी ने उसमें अपका चैन बनाया गले में लगाने की चैन बनाया तो ये चीछ पहले क्या था जब अब क्या हुआ है उसकी चैन हो गई तो पहले जो लगरी थी और अभी वो च्छेई नत साल के बाद उस चैन को भी आप घिलास हो गए और उसमें से तुछा कंकर बना दिया तो यह सब जो पहले था वो ही है या कोई अलग चीद है यह जो जो चीद है वो चीद पहले जो थी वो ही है या अलग है की जो शोना पहले आपके घरी की लग्री के रुप में था जो शोना आपके घरमेन पहले लग्री के सौने की लग्री रुख में था वही सोना यानि कि सोना के रुख में जब लगरी थी तब भी वही सोना है और जब उसमें से आपने कंकड बनवा दिया तब भी सोना तो वही है यानि कि सुवर्न द्रव्या है वह पेले भी था तो वह सुवर्لة द्रव्या वो निरंतर रहा सुवर्न द्रव्या निरंतर रहा मगर उसका पहला प्रियाय जो था लगरी का उसका मिनास हो गया और जेन का स्वरू प्रगण हुआ दस सेल के बाद उस परियाय का भी विनास हो गया उसमें से कंकर बन गया जब भगवाद अविहंटक प्रभु केवल दिनान की प्राप्ति होने के बाद भाग्यशाली आपको इसकी महिवां क्या पकाने चलेगा इसका ही महत्व है इस सिद्धान्द के अधार पर तो पूरा जैन सास्चन का जैन धर्म का निर्मा इस सिद्धान्द के अधार पर बेड़ा हुआ इस सिद्धान्द को समझना और भावीत करना और यह सिद्धान्द जिसने समझ लिया मत्पाग्यशाली धर्म की सब जो अराधनाए करना है जो आरादना करना है उस्वीय करना है मौक्स अवस्था को मौक्स अवस्था का मतलब क्या है तो बंदन में से चुटकारा पाना उसका नहीं है आप लोगों ने माना कि साथ राज उपर जाना वो मौक्ष वो तो मौक्ष पाए हुए जीомина को बहाँ बब मे पहुचने का है मौक्ष क्या जीन है तो बंदरों से चुटकाँ पाना उसका नमौक्ष है आपको कौकसाँ बंदर लगा है कर्म का बंदन लगा है आप लोगों को हम सबी को जन्मवा कर्म का बंदन लगा है इस कर्म के बंदनों से जो चुटका रहा पाना उसको बोक्ष केते हैं और कर्म के बंदनों से चुटका रहा पाना है तो कर्म के सबसे पहले तो नए कर्म के बंदनों से बचना होगा नए कर् कर्व का बंदर के से भुधा है यूद्ध कर रिमका बंदर किस वज़ा से राग और धमेश्य का बंदर मॉथा ए आप वे ड़ियू नहीं कि आप करने सब्साने होता है क्या है वो तो भी श्फूल 3 कि आद्म भाव में से बाहर निकल कर राग और द्वेश के परिणाव को पोछना राग द्वेश के परिणाव को अधीन वह उसको वह उस्टे उस वही कर्म बंद का कारण है मन में भी आपने राग का परिलाम को पूसा सामने कोई रक्ति को देखा और उन रक्ति को देख अगर अंदर ने आशक्ति हुई आपने कुछ बोला नहीं है आपने कोई गलत रिवार नहीं किया है मन में शिर्प उनको देखकर राग का परिणाम पुजागर हुआ बगवान कहते कि आपकी आत्मा को कर्म का बंद लग जाता है कि खाने में मजह आया उन चीज़ में पर आशक ने किया यानि कि राग का पनी खोस्ते ही आपकी आतमा को करबा का बंदन लग जाथ है किसे लगिरила हूं राग का परिणा कोई भी पाक करो या आपक्रिया नभी करो आपकी आत्मा को कर्म का बंजलन जाए यहां तक आपको सोजना पड़ेगा और वहां तक जाके आत्मा को अंदर से उच्छे उठागा कोई कि साजना हो सकता है और रागे महां ही द्वेश है इसलिए राग द्वेश को खत्म करने से कर्वबंद से बचाना आता है इसलिए हमारे वगवान उन्होंने राग द्वेश को खत्म किया इसलिए हमारे परमात्म का सस्त्र में व्यापक स्वरुप से जो मिशेशन दिया है कि ह आज तक आप लोगों ने उतना ही मागत आए कि करेंगे तो तो चल्यान होगा चीनाले का गिर्मार कर देंगे या च्छानी बादी संद्र निकाल देंगे या मासक्ष्रम या वस्त झालें तो कल्यान हो जाएगा भगवान कहते कि जरतक अंदर के भरिनामों की सुद्वी नहीं हुई है मोह का जहर नहीं पिगला है राग और द्वेश की पकड धिली परके खतम नहीं हुई है तब तक कितना भी धर्म करते रहो आपकी आत्मा का कल्यान संबब नहीं है भगेशा यह बेजी तत्वन और जैटर्शन का साग है वो आपको समझेना चाहिए तो भगवान स्वयव वितराग बने है परवात्मा स्वयव को वितराग बने है और जगत के भव्य जिवात्माओं को भी बुलोंने वितराग बनने का ही उपदेश दिया है यह बलवान का उत्रेश का दो रहाष्या है अंत्यरंग जो सत्म है वो तो हम याद भी करने का भूल गए है बस हम भी उपवास करो सामझा इपदिकर मुद्रलों से अभूया कर लो जयादाद करो कर बेड़ा पार हो जाएगा वो आपक्ति घ्रमा है वो तो प्रादमिक स्तरका गोँड़ा-स you produce घ्रमा इंवाज वूल अत्रीं घ्रमा का प्राम कोई है कि आत्रत्मा की हम्पूंति क्षोस्प setti हो भी कत्लाक नशाप उज्यागं करने भार और द्यश्य हरिया प्रिज्क्त अंदर हमें से बीने कर्मा है इसलिए प्रमात्मा ने जो चाहा कि जगत के जीव मात्र को मचाना है, मचाने के लिए प्रमुने कौंसा तरीका अपना है जगत के जीवों को आत्मा की पहचंग करवा कर आत्मा की सुधिर करने का उपेश बगवाने दिया है के जिवह को शुखी करने के लिए गरीब को पेशा देती आप लोगों का धर्वट का लेवाल इतना स्पीड हो गया है आप लोगों ने इतना ही मांदिया है दूखा को बोजन खिला दो, गरिब को पेशा दिला दो, बीमार को दवाईया दिला दो, जिनके पास घर नहीं है उनको घर दिला दो, बीमार को फुरूट खिला दो, बिखारी को कंबल उडा दो, बहुतीक जगत में जो दुखी है उनको सहाई करो, वो स्हेठ का धर्म है, थेमैं करने से क्या पाइड है, इसको क्या माइड़ा पाइड है, ये स्हेठ धर्म तो ये है के दुखी की दयाक जजिवा दंप तो वो समीिशर सेठ धर्म है न, आप लोगों को वही लगता है उसका कारम यह कि धर्म का पर्मा को आपने समझा तो लगलाद कहते हैं यह स्रेश्टा धर्म नहीं है वो काथमिक धर्मा पहले तुपर का धर्मा उसमें मना नहीं करता हूं मगर वो श्रेश्टा धर्म नहीं है वो दुखी हुआ क्यों दुखी हुआ वो बरीरों क्यों है वो विमार क्यों परा वो दुखी किस कारण सर है अंदर से आत्मा आप घर्म से भारी है अंदर से जीवराग अग्रेश और कसाय करके आप घर्म का उपार्जर्ण करके हूं पा दूखी ही नहीं होना चाहिए तो उनकी आत्मा की अंदर की स्विटी को दिर्भल बनाओ और अनंदकार में वापिस उनको देभी दुख आये ही नहीं वेशी अबस्ता तक तुछे उठा दो अस्रेस्ट पर उठकार सबने आता है आज आपने एक बार कुछ ने भी दिया और में तो वहां तक के दौबाद ये सारी महुती क्रूप से किया हुआ उठकार भी जो उनका उन्या अनकुल नहीं हैंगे तो आपने किया हुआ उठकार ही उनके लिए दुखदारी पुरवार हो सकता है वोड़े दम ज कि ये ब्रह्मना को तोड़ेना है ये ब्रह्मना जब तक नहीं तुटेगी न तब तक जित शासन का वास्ता मिक्स पर्समेरी आपको होना संबब नहीं है उन्यशाली कुछ ना है तो कुछ नहीं प्राथनी कक्षा में तो उसको साय करनी पड़े गिना तो तो अरियंत प्राभू ने प्राथमी यानि की द्रव्य उतकार करने का निशेद कभी भी नहीं किया तो गवाहतर Państu कि ने तर्व नहीं किया है तरिके स्कंश मानने करने की और कि दोनों के लटे दोनों अग्नानी है दोनों विध्यात्व में भुशे हुए है इस धर्म को श्रेश्ट धर्म का देना न वह भी अंदर में चाया हुआ मिध्यात्व का परिणा उसका मतलब उखी को मदद नहीं करना वैसा मेरा कहने का भाव नहीं है मेरा कहने का भाव यह है कि स्विर्मत उखी को मदद करके अठकना नहीं है वो दुखी क्यू हो रहा है और अव्यंत कामे वापीस कभी दुखी नहीं होना चाहिए मोचिंदा करके उस अवस्था तक उनको उच्छे उठाने का पूशात करना ने उसको संव्यक दर्शन कहा जाता है मोद की क्यों रहा है घूल के कर्वों की रोजसे कर्ण का बेंदम कैसे हुआ अंदर का मों आया का प्रिणमे की बजसे जोल्बन नहीं हूं सकिये वंदमें ऐन को आत्मा की परस्ट्रकाव करें और आत्मा का प्वित्ता स्वरूंदी प्राफ्टी का अभवाय दिखाके उन्तों एसी अवस्ता कुछ उठालों कि अनत्यकार में उन आत्मा को कभी वापीस दुखी होना ही न पड़े वेसी अवस्ता इलाना वह भाव उठार है और वही स्थ्रेश्ट उठाले में सम्यफ्त है वह समय प्रहं कि अकिसले जमता है वहां तक भी ठीके दूसरे का लोगों को भी दिमाग को भ्रमित करके यह नहीं वह सेस्ता है वैसा स्केटमेंट देकर वह विध्यात्र का पोस्टन करता है बंगे साथ के समझ में नहीं आता है तो उच्छना मगर यह प्रबचा अंदर का अगनाम का कचरा को मिटाने के लिए मेरो करते केश्म यह चिंद नहीं वह सकते हैं उन छीवों का दूखको हमें निश्थूर वां से यह प्रेंनेली relieved उसका कोई गलत परिनाम आने वाला नहीं है तो दया भी करो उसमें भी अमारा वियोत नहीं है मगर खुस्कोष रिष्ठता का गरज्जा जो आपने अपनांदा से देगी आई न वहाँ मेरा वहाँ जमता जी तो अपनी बात हो थी दगबान में जगत के जीवों को हुम्मेश के लिए दुखों से छुटकारा दियवाकर सास्त्वचा सुखकी काफ़ी कराने के लिए लगबान में सोचा कि वो कैसे हो संबभ है तो वो संभो होने का एक ही उपाय है कि जीवात्मा ये राग और द्रेश की विक्रुतिया से छुटकारा भाके जो हो भी तराग बन जाएगा तो हमें तकाल के लिए उनकी दुखकी पर फिरा खतम हो जाए राग और द्रेश का परिणाव इस बहुने भी जीवात्मा को करने वाला है इसलोटे नियुका को पुकी करने वाला है इस अ कल देश को भार करने बौकी परपरातक कर्मचलári च्शू से ती कुण परिश्कियों निर्मां करने जीवात्मा निर्मा कर कियू सुटिकर राग द्र्व्र और वह अखेला स्वांधी नहीं है वह तो सुख्षी बहुत सारे कोईवाले सुख्षी बने हैं और उनके सामने जो जो बैठे ने उन सबी को भी ऐसा ही सुख्षी बनने का मनोरत लेकर कट पर आए अबस्यां को सुख्षी बना ही नहीं है तो एंको केसे बना चलिए बठे साली कि यह सिथान को रड़ो की रागत मेशका परिना जीतना अबन कावाल कि उतना व्यक्तित अथकाल बूक है सब्सक्राइब अंदर में संक्लेश की फरीदनी को पैदा करता है कि अध्याद करता है कुल उत्वारा कि स्रीबा गई रात द्रेश का दो परिया न वही रखती को अंदर से इस्टक करता है राकूल बनाता है कर देखते हैं लर्ट कर ना कि या विल्द सब्सक्राइं झाद्छ और हिं या दूर्फ। इसे ज़ाँ जो जो सब्सक्राइब शूर देखते तो अप्न रग्या ब्ढूस होता है इसलिए मेरे बबाबाने चाता के दुमिया पर में बटक नेका छोड़ के आप दर्मस्थानें आके बढ़ने आप निज्जाब भी देखे नहीं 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 हम भी आई रहे हैं अपके इतने नीजेर का सथर पर क्यों नहीं है आप संसार में पेड़े इसलिए ही दुखी है इसलिए तो वगवार में कहां के जो आपको दुखी नहीं होना है तो संसार को छोड़ दो वगवार में इसलिए तो बता रहा है वाकिया सबका सत्व तो नहीं होता है वगर सबका अबिलास तो होना होतो हो सकता है ना तो यह क्यों कुछा समझते हुआ। क्यूंकि वास्कावित्ना वह बढ़िए इसमें स्कुने बढ़ाए। आग लोगों को इतने सालों चक जिनुहनी का श्रवन करने के बाद अंदर मन से संसाथ भूर्या कितना लगा। अंदर से बूर्या कितना लगा। छोड़ने लेसा कब छोड़ पाउंगा। इमें फस गया हूँ। यह जुद्गा में पूर्या जीवन बर्माद हो गया। और ऐसे ही साधना करने के बिना मुल गया तो यह भूवी बिगर जाएगा। यह साधना का मुझे कब प्रात होगा। वह अभियास भी कितने बार अपने अंदर में बैदा हुआ है। तो वरवान केते की धर्म की फात्रता का और एक लक्षन है। धर्म की फात्रता का लक्षन सभापनिक अनदर से असार अंदर से पूरी कर्या दिखने में लिखने में अपकशा भी वालाMay Saki Mahir Such और वह पावी संचार भीदर से भयानक है। वो जिसको अंदर से फिरीम दो होता है न, कोहीं वास्काव में तत्रीक लुप से धर्वती पात्रता बादा चीव और से भी आप जो भाड़ा क्योंकि आप लोगों को तो फिक्राएंगा यहां से उपार से बाहर निकाले के बात को भी स्वध्या कर रही है। आपको एसा भीषए न, तो यहां ही में स्वध्या करा दूंगा। कि दुआ बहुता हूँ कि बहार से रुपान भी हिंदी संत्त नहीं सार वार से अंदर के पर लिए ये यह संसार छोड़ने जैसा और मिले हुए मानों भौ में आत्म साधना करके ही जीवन को सफ़र बनाना स्रेश्ट है वो विश्वास जिसके अहुदर में प्यादा भी नहीं हुआ है बाहर का संभार से सुन्दे लगता भी संसार भीतर से जिनको प्यानत दिखता भी नहीं है न संभ्यक जिनको आत्म संभ्यक दिखती है और जिनको अंदर की भी संभ्यक दिखती नहीं है न आपका नुमर किसमें आएगा कमशेकम खुद की आंदर की जो कमजोरी अवस्ता है में उसको समझो के लिए मेरी अंदर की मेरा अपलक्षन है यह मेरी कमी है यह मेरा दोस्त है यह मेरी निर्मलता है कि एंदर्बसा मेरी निर्मलता के लिए अरदना के लिए आयक सम्यक नफe की बाइप नगना जना है और ये जब तक मिल्ट्का जला नहीं है जो दर्म की फात्ता ही और लींदाब्छ पात्रता कि दुक्त ना भी सु мешका ने दो फी यह कि पेला यह पत्रत आखके उज्जा करो बाद में देवाद में मुख्षपाने के लिए क्या करना वह बाद में बताओं अभी इत्मी तो पत्रता बेला करो पुण इसाली कि उसमें व्यवाद कि बहुत सारे भैदें वो जटा के लिए अभिशा के अवह वनी का ही ही कि कि आप जो फॉच्छर ना कूंकि आप जो प्रस्थ Betty वो प्रस्थ पुच्छने के वितर बी अंदर की मंसा कि अपनों को डिक्साद नहीं लेना है निक्सा लेने के बीना ही वोग्सने पच्छा रहा है उस वांतिकता से आपको पस्तक कर रहे हैं और इसलिए कहता हूं कि यह पस्तका जवाब आने की पात्रता भी आपने देखी वाजू गल्गलिया था होना वह नहीं खाड़ा जाता है गल्गलिया हो जाना अम हमारे महां जिंसा सन्वे भगवान ने मोहिए जना के तो पड़ा है और सच में कहूं कि यह जो अभी प्रावचन का विश्य चल लखाए न वो महारमिक विश्य है और जिंसासन का रहस्ये को समझने के लिए यह फ़ी दॉन से समझना अंदर का दिर्वाजा को खोनने के लिए मोक्स महार के करने के लिए यह समझेना कि आवश्यक है तो गंबेरता से समझ के निमान में भिठाओ समझ में नहीं रखता है तो भले वापी साथ दो बार नीच्छे बार प्रस्ट दरो मगर इतना वीज़न क्लियर हो गया है मैं मानूंगा फिर अपना सब्सक्राइब को हमारे महां भगव ओर पूरा संसार का करेंठ म मिंदू यह दो कर हमार और तो तो बोल मुझा इन को कहत navy बाई प्रम या वाप अपका वेवल से शब्दका अर्थां मोन को आपको एक सिखाऊ कि उसमें कोई हिंदी सब्द मुझे नहीं आएगा तो मुझे गुद्रादी का यूज करना पड़ेगा भगवान कहते हैं कि वस्तु यहां गुद्रादी प्रकुजु ठीक समझाने के लिए वस्तु को अदुआ को ऑद हिंदे में चलेगा कोई पीजी अच् Wed लगना कोई भी चीज अच्छा लगना वह सब्कुद्रेक घुदे कोई कि भौतीग जगत के बाद वो यीवनिया तो अच्छा लगना हो चारी तर्मोह अच्छा मानले लहां कि अच्छा लगना ओछ जी से अच्छा मांगना वह थी उड़ा दिमें कहते शाहले ना हूल आपने साभू मान मुदू ऑक लिए अला उसे हैं त्यारित दौल्टल उसी जंसे、 मिध्या तो असारू मानवू ये मिध्या कोछ है शारू लगू ये चारी त्रमोनिय कर्म का उदेश से भी दर्शन बहुनिय का उदेश ज्यादा भाड़ी है भयानक कि उद्धारण चाहिए जिंद्ध को डाइबिटिस का घंदि कि उनको गोजन की थाली में अब जिद्धाई आई एक बहुत सालों से बहुत मिठाई खाया था इस दिए तो डाइबिटिस आ और वो डाइबिटिस का दखनी को प्रेशन ने बता रॉक्तर में बताया कि आपको मिठाई खाना नहीं है मिठाई आओगे तो आपका डाइबिटिस बढ़ जाए है और उनको डर लगे आता है डर लगे आता है अब डाइमेटीज बढ़ेगा तो मेरी हलत खरा बहुत आएगी कि इतने महीनाओं से उसने खाने तर कंट्रोल रखा तो आज कोई जब्याओं पर बोजन समार प्रेकर आए और मनिभावन मिठाई तो नित्याओं प्रस्कारी में वो आई क्या करेगा तो आज तो खालेगा तो सही आज तो खाली भरके जितनी भूख होतना वही पिठाई खाना और कुछ तर्चमी नहीं करेगा तो क्या करेगा जो एक दोपीस खाएगा तो एक दोपीस से ज्यादा क्यों नहीं खाएगा तरिनाम पता है ना परिनाम मालूम है खाने से सब्सक्राइब हो जाएगा तो खाने में उनको अच्छा लगता या नहीं लगता है मेरा प्रस्ता यह है कि वह मिठाई खाने के दवरां मिठाई अच्छी लगती है या नहीं लगती है अच्छी लगती है इसलिए अच्छा मानता है मतलग के समझदारी ही कमा लिया है अच्छा मानता है कि मेरे यह मेरे लिए घुलकार यह तो अगनान है उनकी समझ ही करते हैं कि जो मनता है कि अच्छा पो समझेदार करता है मुरहां पश्चान की की ओधिए टिफ पेशन जब है की जो इनको ईच्छी लगती है कि समझधाल यह अच्छी है इते हैं मनिका यह एक पैशन प्लेबे अच्छा लगता है इस मिठा अच्छी लगती है हो अच्छी मानता नहीं कि वह समझता है मगर सद्वहीन है कि अपके लिए दे रहा हूँ आपको खुछी भूमिका को तपासता है कि मेरा लेवर क्या एक पेसंट ऐसा है मिठाई अच्छी लगती है अच्छी मंदा नहीं है समझता है कि हमीदा अच्छी लगती है खाने की मज़ा आजाता है और खारी लेता है दो चाहिए अंदर से क्लियर है कि यह खाने जैसा नहीं है मैं गलत कर रहा हूँ कि जब भी मिठाई खाता है न अप्वी अंदर से आवाज निकल दिया कि तुब लगत कर रहा है वह आवाज इसलिए तो दोट बड़ा से ज्यादा नहीं लेता कोई मित्रों फोच करता है तो भी अटका देता है नहीं मैंने दोट पर लेगा अब मत भोच मटकर तुझे ख में लिग करता है कि है तो एक ही यह में को थी सम этом है जो समझधार मगर सपोरी सबस्तों हैBlack में सब्सक् grooming में मगें सब्सक्राइब यह वह समझदार प्लास सब्सक्राइब करें दूसरा प्रेशन डेसा है सब्सक्राइब नहीं है इसलिए छोड़ नहीं सकता है और समझदारी भी नहीं है कि यह हमी का रख इसलिए पूरा पेट भर के मिठाई का लिए इसलिए वह संसार को भूरा मनता भी है और हिम्मत से त्याद भी कर सब्सक्राइब करने वाला है इसलिए सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब का सब्सक्राइब तो आपने जो किया कि संसार के सुखों में गलगलिया होता है उसका मतलब की अच्छा लगता है संसार के सुख में आपको गलगलिया होता है उसका मतलब की वह सुख आपको अच्छा लगता है अच्छा लगता है फिर भी अंदर सब्सक्राइब कर रहा है तो समझना कि आप सब्सक्राइब है मगर समझना कि आप सब्सक्राइब यह जबूर है क्या बोला लेते हो छोड़ नहीं सकते हो तो सब्सक्राइब है बगत समझना के पासे तो आपकी आपमा को निस सब्सक्राइब घुर्णार में आपका लिवर आए यानि कि ऐसी हालत में गलगलिया होता है तो भी जो अंतर मैंसे शब्धा से नाभी से मते कर्म का उदे जरूर है आप सब्सक्राइब करें नगर जिनको संसार मुरा लगता ही नहीं है निठा ही लगता है अच्छा है तो फुन्य संगिला तो गुगर ना चाहिए जिनको आत्मा की आपनों स्वरुप की याद तक भी नहीं आता गदवान केते हो सब आत्मा कितना भी वह सब आत्मा परिख्या दोश्टी से दीने हों कि समझे का तरवा यह मातन है कि समयक्ढ़्ष्टी होना आवश्यक है समयक्ढ़्ष्टी यहां तो समझदारी के साथ लेना देना है आपकी अंदर की आपकी क्या है उसके साथ समयक दर्सों आत्मा का विकास को लेना देना है आपने खौंसे दर्सने जनम लिया वो गौन बाबत साहिक करमात्मा ने विश्व कर्लायन की भावना रखी है इसे बारत इतना पर टार अब यहीं गाने आहिए लें शुर्दध आपक पेहले路 कि कि आजादी से पहले या तो 100-200 साथ पहले यह अफगानिस्तान विभरत में ही था यह जो नेपाल है हमारे बैदर बाहुश्वामी की महराच ने अंतिन समाती नेपार में दिया हुआ है बदर बाहुश्वामी महराच अपने अंतिन चोपूर अदर महापूर उनका काले सब्सक्राइब करता हूँ और भगवां दुश्यम देव के काद में तो पूरा दे भर्तक्षेत्र छेखंड का वो सब पुरा ही पुरा भारती था समझने आता है और उसमें भी विशेश रुक्षे आता प्रश्ण का दोजवां दिया जाएंगा वहां की उल्चा का एक प्रवाव होता है तो भर्तक्षेत्र में भी जो मद्य खंड है मद्य खंड की जो उल्जा है न वह साधना के लिए विंकुल अंकूल गुमी है इसलिए स आपनी बात वो थी कि घदवान अरियंत प्रवूने आप जंदे हैं लोगा माविर स्वामी की सभषण में महराजा भी आते थे लुग माहिर की परस्दामें पूनिय इस्रावग भी आते थे जंदे हो और बगौान की परस्तामें इंडर महराजा जान्दे संदे को भगवान को भगवाद कभी इंडर महराजा को भगवाद कभी शौली बप्रकों कभी एसा कहा कि यह पूर मतमगर्द देश में जितने भी गरीब और दुखी लोग है न उन सभी की गरीबों का तो मिटा दे सभी को एक एक लाक सुना पर कान में दे दे वेश्ता बगवानने कभी कहां सुना आपके क्यों नहीं कहां इंद्र महराजा बगवान के आद्रकित नहीं थे बगवान के अग्रम की तो नहीं थे इतने बहाना जा चेडिक भारेजा बगवान की आग्रम को शीर पे चलाने वाले नहीं थे तो बगवान में रहा नहीं थे तो बगवान में रहा नहीं थे तो बगवान ने क्यों यसी करना नहीं किया बगवान ने यसी प्रेरना क्यों नह द्रवय से शुख्य कर सकते बाधि द्रवय से भी शुख्य करना उसकी लेना उनका अपने का साथ नो हो तो और आगे बज़कर बताऊं मैं वहां तक केता हूं कि एक उद्रहरण देखिया आपको बताऊं कि घर में मम्मी को दो लड़के थे एक लड़का सरी से हटा कर था किंटना भी एक साथ 20 पिठाई का टुकड़ा खिलाया तो भी पचे जाता दूसरा लड़का बीमार रहता था उनको भुखार आया था मुंक का पाली भी पचाना मुश्किल था दोनों बच्चे को भोजन के समय पर मम्मी ने फिलाने के लिए बिठाई एक लड़का को मम्मी ने मिठाई पिर्शी दूसरा बच्चा को मम्मी ने मिठाई नहीं दिया कि दूसरा बच्चा को मम्मी ने मिठाई नहीं दिया कहना ही परेगा कि जिसको मिठाई दिया उनके बर्माता को प्रेम है जिसको मिठाई नहीं दिया उनके बर्माता को प्रेम नहीं तो जिनकी जितनी केपेसिटी है उतना ही उनको देना उसमें उनकी बलाई प्रेम दोनों लड़के पर एक समान है प्रेम दोनों लड़के पर एक समार है मगर उनकी पचानल की खैपेशिटी से ज्यादा देना वो तो उनके लिए हानिकार पुर्वार जमता है जमता है तो मिठाई देना उसमें भी प्रेम छुपा हुआ है भगवान को जीव मत्तर के बढ़ी प्रेम के पर भी जितना प्रेम था उतना ही प्रेम द्रमक और बुणिया के पर भी बगवान का प्रेम में कोई फरत देना है और ऐसी कर्म वाली हालत रोगिष्ट हालत में मिठाई देना वो भी नुक्सान कारक पुरुआर होता है वैसे उनका पुन्डे से ज्यादा दिला दना वो भी उनकी आपना को संतार में दुखी करने वाला पुरुआर हो जाएगा उसको जीतहा है उसमें ही उनकी मलाई है उससे ज्यादा दिलादेां में उनकी म्हाराजा को पुरुआर नहीं दिया हॉआ जर्मत का नाम बीवेख है पिल्कुल पक्त सर्वत्र बीवेख यापक चाया हुआ है ना लोग्समा आपको प्रोब्लिम क्या हुआ आपको क्या प्रोब्लिम प्यादा हुआ बताएं ना गविश्यु प्रते हम दया करने जा गए लेकिन ये तपास करेंगे कि भई उसका दया के साथ विवेक होना शर्वत्र जरूडी है आपको जब भी दुख्य को बदर करना है तब आपका खुद कादली लेवल को ध्यां में रखना है शिर्व उनका और आपका दोनों का लेवल ध्यां में रखना है आपके लेवल पर हमारे वहाँ द्वात रिंसर द्वात रिंसी का नम का ग्रंथ महोपाध्यार यश्व विजय जी महराज ने बताया है उसमें उन्होंने वहाँ समझाला है कि दुखी की दया करना है और जिससे परिणाम ज्यादा मुरा आने वाला न हो वेसे दया करना और उसमें आपका परिणाम की कठोता का पोशन न हो इसलिए आपको कोई भी दुखी को देखा तो दया करते ही रहना है मगर उसके पिछे पिछे क्या करेगा वो आपको लंबा सोचना नहीं है हाँ आपके ज्याद में आ गया है कि परिणाम गलत आ रहा है दो टक जाना यह लिएक दश्टी है समझ में आता है फिर से बल वहां हूं कि कोई भी दुखी रख्ती को बदद करना वो करुणा भाव से आपका कर्तम्य है श्रावक का मगर वो करना करते करते वो क्या करेगा मैंने वो दुखी दस जार दे दिया तो उसका वो क्या उप्योग करेगा मगर दे लेखना भी है सुखी होने वाला नहीं पहले से आपको क्ता चल गया है मगर वो क्या करेगा उसकी चिंता और बेले से आपको नहीं करना है कि समझ में आता है कि यह विए भगवाद ने बता है वह भी कर्म को काटने के लिए भी शुक आता है वह किया हुआ कर्म के बंदारों को शीन करने के लिए आता है तो जो गटना हमारे कर्म के बार JEFF को हलका करने के लिए आए है उस घटना को उपकारी मना जाए तो पुल्या को जो हरत मिली थी वो भी उनका करने के लिए तो वो अवस्ता उनके लिए उनके लिए उपकार रगती या अपकार रगती तो वो घटना जो उनका उपकार के लिए आई है तो भगवान उसमें विक्सेट क्यों करेंगे इसलिए भगवान ने सब भाव से श्रेणिक की समृध्धिका भी और पुणिया की अवस्ता का दोलों का समता भाव से भगवान ने स्विकार किया है कि समझने आता है और पुणिया शाली भगवान ने दिखा कि टेमपररी दुखन को मिटाने का कोई मतला भी नहीं है यह जिन सासर का भीतरी रहस्तर को समझे ए टेमपररी कोई भी दुखन की हालत को अध्काना वो लंबी समझदारी नहीं है पर्मेनेंट दुखों से इसलिए भगवार ने दिखा कि अभी टेमपररी पुणिया की अभी विखारी की गरीवी को विटा भी देंगे कब तक चलिए वह कोई पर्मेनेंट को पाई देंगे सही माइने में तो उनके सभी कर्व कर दिजाए ना और उनकी आत्मा सुद्ध हो जाए तो आपीस इस प्रत्मियों के मध्यम शे तेपरी दुख में सपोर्ट करने वाला उपकार करना को प्राथमिक निसा मरी ठीक है वह गलत है वह गलत है मैं यह देंग है उसमें आपका द्रया करोना का परिदम ठीके उतने पाइमाने में वह अच्छी बात है मदर्व पर्मिनिंट इलाज न इसलिए बगवार ने सोचा कि जीवों को बनाना है तो क्या करना परेगा तो जैसे मैंने वितराग दसा को अंदर से उज्यागर कर दिया है वैसे जगत के सभी जीवात्मराओं को भी वितराग बनाना वही दुखों के चक्कर में से छुकारात आने का सही इराद कि जटता है में जबता है क्योंकि मिला हुआ जो भी सूख लेला उसमें आप बनाश्यत रह सकतने हैं वो आपका सामथ्याल है और और वार्ट शदर्शियों कमाई करने वाले आप अखेले गर्में जो भी आया जो भी आपने घर में सजाया वह किसकी कमाई है कि जल्दी से क्राइब बस बस गए ले किसकी कमाई है अच्छा शावी काने घर में मिठाई बना आया कमाई किसकी यह को उनों ने भी मेन्द नहीं की आपनेस्थ मिठ विटे लियुक्त बड़ और अचेट लेक्राइब हो Ide । इसकी महनत का है तो आप कितना खाओगे, खाओगे कितना ऐसा पुष्राइब आप 15 किलो मी ठाइव आए है, उसमें से आप कितना खाओगे, 100 ग्रम, 1500 ग्राम, हाँ, हाँ, डाइब लीज़े तो उतना भी नेगए, तो मेरा प्रस्ना ये है कि आपकी प्रणी सली, क्यां से सु आपका नशीब है और आपके है मेरा है उसमें से आप क्यूं से ज्यादा क्यूं नहीं खाते हो या तो नाइभी किसे तो आप प्ला भी क्यूं नहीं खाते हो छो बेले वेरा है मगर वो खाने से मुझे जो और नहीं होता मेरा स्वास्त्य करता है तो मेरी कमाई का भी मुझे नहीं खाना थे ठीक है शितान ये शितान को समझो मेरा नसीद और मेरी मेहनत से कमाया हुआ मैंने खुदिने लाया भी जो भूजे पच्छता नहीं है तो भूजे नहीं खाना है यह सिताथ आपको जो नहीं खाना चाहिए जो आपको आत्मा को हजम नहीं होता है लगाज चाहिए तो पूरा सिटाथ अक्की दुनिया पेसे ही हम को मालूम होता है जमता है तुझे शही अंधिने चाहिए है करने चाहते हैं आप क्षाइब करने चाहते हैं अपकी वाक्से आपकी वाक्से वह प्रिष्ण करते हैं तो बन्याबधा है तो भूगोदा तो पढ़े दाऊना थी सब्सक्राइं जब तक नया करम बंदर से बचने का समर्थय नहीं है यहीं से सुनिये जब UE बचने का समर्थय वैरा ले वही तुछ करने के लिए वी सुक्रक भॉगवना वह समझ दाली दिये वह नमधा है पनाली आपक उंहिक्त aqu पुन्य शाली ने ऐसा प्रस्टत किया जैसे के दूख सवान करके बाप कर्म को काधना है वैसे पुन्य कर्म को भी भोगवना तो पड़ेगा ना कि फुन्य भोगवने स्टक्षं हो तो पुन्य भोगवने के बिणक भी ख्शाही नहीं हो तो लिए मगत ना पड़ेगा चलो हमगों दोू हमलेंगे अरी कर्मण का बंद हो जाए वैसी अमारी जो मांसिक निर्मान का वो तो पुराना पुर्ण नंतों काझने के अलावा नया बंद नहों इत्ष्छाब के बैखने रहना उसमें आपकी समझना है यानि कि पुण्य को काटने के लिए भी पुलोने की आपकी आत्मा की पुवी का ने की समझ में आता है चलिए प्रवचत खतम करना है तो लाज सब्सक्राइब कर रहा हूं कि वर्वार ने ऐसा बताया कि कि संसार के जन्मों वरण की परमरा के अनंत भवों के लुखों से चुटकारा पाना है तो तेपर अरी बहुतिक पदातों के मत्यम से द्रफ्य दया करना वो स्रेश्ट उपकार नहीं है नगर सब जीवात्माय रागत्रेश्वों के बंदानों से चुटकारा पागर वितरां दर्शा को पाए तो ही अनन्त काल की रुखों की पर्वपरा से वस्तवीक चुटकारा संपवढ़ है इसके लिए भगवार ने चाहा के सब भी जीवात्मा उपको वितरां बढ़ाना है और वितरां किसे बना जाए इसके लिए संसार का स्वरुंप को समझने के लिए वो पाणने के लिए यह तत्रणान आपको समझना अनिवारिया है जगत के कोई पदात शनीप नहीं है जगत का कोई भी पदात एक अंद नित्या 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 है परियाई से अनित्या है जो सोने की च्रिंग का उदारण दिया था वापीस जरू लहेगी तो करके प्राचन में उसको थोड़ा और एंगलात करके समझने की कोशिश करेंगे मंगर जब पदातन को मित्या-बित्या-पित्या-पित्या-प्रकी समझराली उज्यागर होकी है ना तब राग उख da pa और आपो आप गोगनान के बन से मिटना है, तो मोद इत्या इत्या की बाद, उसके मंद्यों से हम आत्मों, आपको उजागर करने की सामना करके मिला हुआ जीमत को सफल बनाए बोले अन्ता से मुझें काप रही।